मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मन से पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम mahatam samapvartak highest common factor निकालना सीखेंगे, जिसमें हम आपको गुणनखंड विधि और भाग विधि दोनों तरीका बताएंगे। अब जैसे हमें आठ और बारह का HCF निकालना है तो इसके लिए सबसे पहले आठ का गुणनखंड कर लेना है। और कैसे करेंगे, आठ को यहाँ लिख लेना है, जिस तरीके से आप LCM लेते थे उसी तरीके से करना है। तो करिए दो चौका में आठ, अब फिर से एक लाइन बना करके इसको काट लेना है, दो दूना का चार, अब फिर से इसे काट लीजिए, दो एक कम का दो। यह प्रक्रिया तब तक करते रहना है जब तक कि यहाँ एक ना आ जाए। अब हमें बारह का LCM करना है तो बारह यहाँ लिखिए और इसका भी LCM कर लीजिए। तो दो छक्का में बारह, फिर से काट लीजिए, दो तिहाई का छः और फिर से इसको काट लीजिए, तीन इकन्नम का तीन, यहाँ एक आ गया। अब जो है आठ है ना, तो आठ को यहाँ लिख लेना है और बराबर का साइन लगा लेना है। तो आठ का गुणनखंड कितना आया है, तो दो गुणे दो गुणे दो आया है, तो यहाँ लिख लीजिए दो गुणे दो गुणे में दो। ओके, अब यहाँ बारह है तो यहाँ बारह लिख लीजिए। अब बारह का गुणनखंड कितना आया है, तो दो गुणे दो गुणे तीन आया है, तो दो गुणे में दो गुणे में तीन आ गया। अब ध्यान से देखिए दोस्तों, अब हमें चेक करना होता है कि दोनों में कॉमन कौन है। तो यदि आप ध्यान से देखें तो दो इसमें भी है और दो इसमें भी है, तो इसे हमें ब्रैकेट में कर लेना है, आपको हम समझाने के लिए कर दे रहे हैं। अब दो यहाँ पर भी है, दो यहाँ पर भी है, तो इसको भी ब्रैकेट में कर लेते हैं, ये भी कॉमन है, दोनों में है। लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ दो है, यहाँ तीन है, एक कॉमन नहीं है। तो अब क्या करना है आपको, दो गुणे में दो कर लेना है, कॉमन का गुणा कर लेना है, दो गुणे में दो, तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो इसका HCF कितना आ गया, चार आ गया। अब हम भाग विधि से HCF करेंगे। अब यहाँ आठ है और यहाँ बारह है, यहाँ पर बड़ी संख्या कौन है, तो बारह है, तो यहाँ पर बारह लिख लीजिए। इसके बाद जो है आठ से भाग कर दीजिए, तो भाग करिए, और भाग करना तो आपको आता ही होगा दोस्तों। तो आठ एक कम का आठ, आठ दूनी का सोलह ज़्यादा हो जाएगा, तो यहाँ आठ एक अन्नम का आठ कर लेंगे, तो बारह में से आठ गया, चार हो जाएगा। अब फिर से क्या करना है, चार से आठ में भाग करना है, इस आठ को यहाँ पे लिख लेना है, तो भाग कर लीजिए। तो चार एक कम का चार, चार दूना का आठ, तो दो बारी में कट गया। और किसके कटने से जो है शेषफल जीरो आ गया, तो चार के कटने से शेषफल जीरो आ गया, तो इसका HCF कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। HCF कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, दोनों ही तरीके से इसका HCF कितना आ गया, चार आ गया। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye, thank you.